नमस्कार, Raaznama Tv पर आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ। आइए देखते हैं देश विदेश की प्रमुख खबरें। बेंगलुरु कैफे ब्लास्ट में मुख्य संदिग्ध पर 10 लाख का इनाम घोषित। अब ओपन स्कूलों के छात्र भी दे सकेंगे नीट, सुप्रीम कोर्ट ने कहा। सांसद नवनीत राणा को जान से मारने की धमकी। राजस्थान के मुख्यमंत्री शर्मा कोरोना से संक्रमित। कोमकली को मिला संगीत नाटक अकादमी पुरस्कार। मध्य प्रदेश में कांग्रेस की भारत जोड़ो न्याय यात्रा का आज अंतिम दिन। फेसबुक की पेरेंट कंपनी मेटा भारत में बना सकती है अपना पहला डेटा सेंटर। गुना में हादसा, ट्रेनी एयरक्राफ्ट के इंजन में खराबी, लैंडिंग के वक्त क्रैश हुआ, पायलट सुरक्षित। अमेरिका में भारतवंशी निक्की चुनाव मैदान से हटी। पहली बार वर्तमान और पूर्व राष्ट्रपति में टक्कर होगी, ट्रंप और बाइडेन भिड़ेंगे। कोलकाता में दौड़ी देश की पहली अंडर वाटर मेट्रो। बंगाल में मोदी जी बोले, अत्याचारी को बचा रही तृणमूल तबाह होगी। संदेश खाली की 5 पीड़ित महिलाओं से मिले प्रधानमंत्री, इन्हें मां दुर्गा कहा। पाकिस्तान में भुट्टो की फांसी के 45 साल बाद कोर्ट ने कहा सुनवाई निष्पक्ष नहीं थी। कटिहार में भाजपा विधायक के भतीजे की हत्या, 5 लाख की सुपारी। पशुपतिनाथ में शिवरात्रि से पहले शिव बारात निकली। यूपी में धनंजय सिंह को सजा, नहीं लड़ सकेंगे चुनाव। अब सर्वे का करार आगे नहीं बढ़ाएगा मालदीव। बेंगलुरु में निजी टैंकरों को कब्जे में लेगा प्रशासन। आखिर संदेश खाली का आरोपी शाहजहां सीबीआई के हवाले पहुंचा। हरियाणा की खाप पंचायतें किसानों के समर्थन में आई। बाकी की तमाम खबरों के लिए बने रहिए Raaznama Tv के साथ। धन्यवाद।